Welcome to the series of midterm exams preparation. ये मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन सीरीज़ की वीडियो है। कंप्लीट सीरीज़ इस चैनल के ऊपर अपलोड की जा रही है और आज की वीडियो के अंदर आपको ACC501 की मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए लेक्चर नंबर 1 से लेकर 10 तक के Main Points करवाए जा रहे हैं। तो शुरू करते हैं आज के इस ट्यूटोरियल को। इसमें सबसे पहले जो है वो इन्वेस्टमेंट है। सो इन्वेस्टमेंट की अगर हम बात करते हैं सो डील किया जाता है फाइनेंशियल एसेट्स के साथ, जिसके अंदर स्टॉक्स और बॉन्ड्स आ जाते हैं। स्टॉक यानी कि शेयर्स और जो है बॉन्ड्स होते हैं। बॉन्ड्स जो कि कोई ऑनरशिप नहीं होती, बल्कि एक तरह से लोन जो है होता है। सो ये जो है कवर करता है कुछ इस तरह के इशू, जिसके अंदर पहला आता है कि प्राइसिंग फाइनेंशियल एसेट्स आ जाता है, जिसके अंदर क्या होता है कि डिटरमाइन किया जाता है फेयर वैल्यू जो है स्टॉक्स की और बॉन्ड्स की। इसके अलावा एसोसिएटेड रिस्क एंड रिवॉर्ड, जो एसोसिएटेड रिस्क और रिवॉर्ड होता है, एनालाइज करना पोटेंशियल रिटर्न्स को, जो लॉस एसोसिएट होते हैं डिफरेंट इन्वेस्टमेंट्स के साथ। इसके अलावा ये कि determining best mixtures of financial assets, so portfolio diversification और जो एसेट एलोकेशन स्ट्रेटजीज़ के ऑप्टिमाइज़ किया जाए रिटर्न्स को, जबकि मैक्सिमाइज करते हुए रिस्क को। Now what is business finance? So business finance क्या है? सो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए कुछ इश्यूज जो है वो वाइटल बन जाते हैं। पहला ये कि what long term investment should be taken on. So यानी कि किस तरह के एसेट, कौन से एसेट जो है ये बिज़नेस को उनके अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए, इसके अंदर ये आ जाता है। इसके अलावा from where to get the long term finance, कहाँ से हासिल करें लॉन्ग टर्म फाइनेंस ताकि पे कर सकें इन्वेस्टमेंट के लिए। सो ये भी है। और इसके अलावा ये कि how to manage everyday financial activity, और किस तरीके से जो है वो मैनेज किया जाए जो आ, हर रोज़ाना की जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ हैं, इसके अंदर आया था मैनेज करना cash flows, account receivable, payable, payroll, और जो दूसरे डे टू डे ऑपरेशंस होते हैं वो भी इसमें आ जाते हैं। So now the financial manager, so value create करने के लिए फाइनेंशियल मैनेजर को क्या करना चाहिए? पहली चीज़ तो ये कि try to make smart investment decision. So smart investment decision की बात करें, सो वेल इन्फॉर्म चॉइसेस करना चाहिए कि कैसे जो है वो एलोकेट किया जाए कंपनी के जो फंड्स हैं ताकि मैक्सिमाइज़ किया जाए प्रॉफिटेबिलिटी और ग्रोथ को। और दूसरा ये कि make smart financing decision, determine किया जाए ऑप्टिमल मिक्स मिक्स जो है डेट और इक्विटी फाइनेंसिंग का, ताकि मिनिमाइज़ किया जाए कॉस्ट ऑफ कैपिटल और मैक्सिमाइज़ किया जाए फर्म की वैल्यूज़ को। उसके बाद है फिर कैपिटल स्ट्रक्चर। कैपिटल स्ट्रक्चर की हम बात करें तो जो वैल्यू ऑफ फर्म है उसको हम एज अ पाई के तौर पर देख सकते हैं। पाई चार्ट अगर आपने देखी हो कभी या उसको ज़रूर देखेगा तो उससे आपको अंदाज़ा होगा। सो पाई चार्ट एक तरह से क्या है, पाई जो है वो टोटल वैल्यू होती है कंपनी के एसेट्स और जो उसकी इक्विटी होती है, और जो गोल है मैनेजर का वो इंक्रीज़ करना पाई के साइज़ को, यानी कि ओवरऑल जो वैल्यू है कंपनी की उसको बढ़ाना।
सो, जो कैपिटल डिसीजन है उनको देखा जा सकता है as how best to slice slice up the pie. Pie को किस तरीके से जो है वो स्लाइस अप किया जाए, उसको टुकड़ों में एक तरह से उसकी स्लाइस जो है वो बनाया जाए। सो डिटरमाइन किया जाए प्रोपोर्शन जो है डेट का और इक्विटी फाइनेंसिंग जिसको यूज़ करते हुए फंड किया जाता है बिजनेस को। Now the forms of business organization, different forms होती हैं बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन की। सो जो थ्री मेजर फॉर्म है उसमें सोल प्रोप्राइटरशिप है, पार्टनरशिप है, corporation and limited liability companies है। सोल प्रोप्राइटरशिप सबसे ज़्यादा पुरानी फॉर्म है, पार्टनरशिप में एक से ज़्यादा ओनर है, सोल प्रोप्राइटरशिप में एक ही ओनर है, और पार्टनरशिप भी दो तरह की, एक जनरल है और एक लिमिटेड होती है। इसके अलावा कॉर्पोरेशन जिसको हम कंपनी कहते हैं, और इसके अलावा limited liability company. So agency की हम बात करते हैं, एजेंसी प्रॉब्लम्स की। सो, इसके अंदर अगर हम देखें तो एजेंसी रिलेशनशिप है, प्रिंसिपल जो है वो हायर करता है एक एजेंट को, प्रिंसिपल ने अपना एजेंट हायर किया होता है और ताकि वो रिप्रेजेंट कर सके उनके इंटरेस्ट को, और वो एजेंट जो है वो बिहाफ के ऊपर काम करता है। सो स्टॉक होल्डर्स जो है वो प्रिंसिपल होते हैं, जो शेयर होल्डर होते हैं, जो कि ऑनर्स भी हम जिनको कह सकते हैं कंपनी के, वो हायर करते हैं मैनेजर्स को जो कि एजेंट के तौर पे करते हैं काम ताकि रन कर सकें कंपनी को। और एजेंसी प्रॉब्लम के अंदर जो है वो क्या होता है कि कॉन्फ्लिक्ट होता है इंटरेस्ट का प्रिंसिपल और एजेंट इन दोनों के दरमियान, जो प्रिंसिपल और एजेंट इन दोनों के दरमियान होता है। सो एजेंट जो है इंटरेस्ट जो है हो सकता है वो प्रिंसिपल के एजेंट के मुताबिक, प्रिंसिपल के इंटरेस्ट के मुताबिक ना हो। मैनेजर जो है वो प्रायोरिटाइज़ करे अपनी ख़ुद की जो कंपनसेशन है उस उसके मुकाबले में जो शेयर होल्डर्स की प्रायोरिटीज़ हैं उनके मुकाबले में। सो मैनेजमेंट गोल्स और एजेंसी कॉस्ट है। सो, जो कॉस्ट एसोसिएट होती है मॉनिटर करने के साथ मैनेजर्स की और मिटिगेट करना कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, और इसमें शामिल है auditing cost, executive compensation structure और दूसरे जो मैकेनिज्म है कि अलाइन किया जाए incentives. Now the financial markets, financial markets की हम बात करते हैं तो इसके अंदर प्राइमरी मार्केट्स आ जाती हैं हमारे पास। ऐसी मार्केट्स होती हैं जहाँ पर सिक्योरिटीज़ को इनिशियली तौर पे इशू किया जाता है कॉरपोरेशन से की तरफ से इन्वेस्टर्स को, और अंडर राइटर्स जो होते हैं अक्सर वो जो है वो फैसिलिटेट करते हैं इस तरह की ऑफरिंग्स को। इसके अलावा सेकेंडरी मार्केट्स होती हैं जिसके अंदर प्रीवियसली इशूड सिक्योरिटीज़ यानी कि जो पहले से ही इशूड हुई हुई होती हैं उनको जो है वो ट्रेड किया जाता है इन्वेस्टर्स के दरमियान, और ये जो मार्केट होती है प्रोवाइड करती हैं लिक्विडिटी और प्राइस डिस्कवरी। कभी-कभी क्या होता है कि सॉरी सिक्योरिटीज़ जो है उनको ट्रेड किया जा सकता है एक्सचेंज के ऊपर, जो स्टॉक एक्सचेंज वगैरह होती हैं, या फिर ओवर द काउंटर मार्केट भी। Now the balance sheet, balance sheet एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट में से है स्पेशली अकाउंट्स के अंदर। सो एक अकाउंटेंट का स्नैपशॉट होता है फर्म्स की जो अकाउंटिंग वैल्यू होती है, और बैलेंस शीट में तीन चीज़ें होती हैं, एसेट्स होता है और ये हमेशा बराबर होना चाहिए liability plus stock holder equities के। अगर बैलेंस शीट सही बन रही है तो लाजमी तौर पे ये दोनों साइड बैलेंस होगी, एसेट बराबर होगा liabilities plus stock holder equity या फिर शेयर होल्डर इक्विटी जिसको हम कहते हैं।
सो, जब एनालाइज किया जाता है बैलेंस शीट को, फाइनेंशियल मैनेजर को उसको अवेयर रहना चाहिए तीन जो कंसर्न है उसके बारे में। एक तो अकाउंटिंग की लिक्विडिटी के कितना ईजिली जो है वो एसेट्स को कन्वर्ट किया जा सकता है कैश के अंदर। इसके अलावा डेट वर्सेस इक्विटी, यानी कि जो मिक्स है डेट और इक्विटी फाइनेंसिंग का, कितना डेट है और कितना इक्विटी फाइनेंसिंग है, डेट लेके कितना पैसा लगाया गया है या फिर अपना पैसा कितना इन्वेस्ट किया गया है ये। और इसके अलावा वैल्यू वर्सेस जो कॉस्ट है, सो जो डिफरेंस है बुक वैल्यू और जो मार्केट वैल्यू होती है एसेट्स की। Now the balance sheet analysis. So जब एनालाइज किया जाए एक बैलेंस शीट को, फाइनेंशियल मैनेजर को अवेयर रहना चाहिए थ्री कंसर्न्स के बारे में। पहला है अकाउंटिंग लिक्विडिटी, यानी कि एबिलिटी के क्विकली कन्वर्ट किया जाए एसेट्स जो है वो कैश के अंदर। डेट वर्सेस इक्विटी के कितना डेट है और कितनी इक्विटी है, कितना लोन लिया है और कितना इन्वेस्ट खुद से किया है, और वैल्यू वर्सेस कॉस्ट रिकग्नाइज किया जाए। बुक वैल्यू जो है वो ज़रूरी नहीं है कि मार्केट वैल्यू के मुताबिक हो, क्योंकि मार्केट में ज़ाहिर बात है महंगाई भी आ जाती है, ऐसा भी होता है। तो अब एक चीज़ की देखा जाए तो बुक वैल्यू तो गिर रही है, लेकिन महंगाई की वजह से हो क्या रहा है कि वो चीज़ जो है वो हमें लग रहा है कि वो बढ़ रही है, उसकी कीमत बढ़ रही है। मार्केट में हम देखेंगे तो उसकी कीमत हमें बढ़ती हुई दिखाई देगी, जबकि बुक वैल्यू के अंदर तो उसकी वैल्यू हो सकता है ज़ीरो हो, ये भी पॉसिबल होता है। Now the accounting liquidity. So इससे मुराद क्या होता है कि ईज़ और क्विकनेस होती है, यानी कि आसानी के साथ और जल्दी जो है कन्वर्जन हो जाना कैश के अंदर। एसेट्स जो है वो कैश के अंदर कितनी आसानी से और कितनी जल्दी कन्वर्ट हो जाएं उसको हम लिक्विडिटी कहते हैं। जितने ज़्यादा ईजिली और आसानी से और क्विकली कन्वर्ट हो जाएंगे वो उतने ज़्यादा लिक्विड होंगे। सो करंट एसेट्स जो है सबसे ज़्यादा लिक्विड होते हैं क्योंकि ज़्यादा जल्दी और आसानी से कन्वर्ट हो जाते हैं कैश के अंदर। और कुछ जो है वो फिक्स एसेट्स जो है वो इंटेंजिबल होते हैं। इंटेंजिबल का मतलब ये कि उनको वो नहीं किया जा सकता, हम फिज़िकली टच नहीं कर सकते, देख नहीं सकते। पेटेंट्स हैं, गुडविल्स हैं, ये तमाम। डेट वर्सेस इक्विटी की अब अगर हम थोड़ा इसको डिटेल में देखें तो जनरली क्या होता है, जब एक फर्म जो है वो बोरो करती है, डेट होल्डर्स जो होते हैं यानी कि जो बॉन्ड होल्डर्स होते हैं उनके पास प्रायर क्लेम होता है कंपनी के जो एसेट और जो कैश फ्लो होता है। इन केस अगर बैंक हो जाती है कंपनी, यानी कि दिवाली अगर हो जाती है, तो जो पहला जो हम कह सकते हैं जो क्लेम, जो प्रायर क्लेम होगा वो आ, होगा डेट होल्डर्स का, या फिर जिनको बॉन्ड होल्डर्स भी कहा जाता है। सो शेयर होल्डर्स इक्विटी बराबर होता है एसेट्स में से जब हम लाइबिलिटीज़ को माइनस कर देते हैं तब।
और अगर हम फाइनेंशियल लेवरेज की बात करते हैं सो यूज़ करना डेट फाइनेंसिंग का कंपनी के कैपिटल स्ट्रक्चर के अंदर। Now the value versus cost, so value versus cost की हम बात करें सो ट्रू वैल्यू जो है वो मार्केट वैल्यू होती है और जो प्राइस है एक एसेट का उसको फैच करना चाहिए अगर उसको सोल्ड किया जाता है ओपन मार्केट के अंदर। सो, जो वैल्यूज़ शोन होती है बैलेंस शीट के ऊपर फर्म के एसेट की वो बुक वैल्यू होती है और जनरली जो है वो नहीं होती जो एक्चुअली एसेट्स की वर्थ होती है, क्योंकि ज़ाहिर बात है मार्केट की वैल्यू की वजह से उसकी वर्थ में चेंजेस आ जाती है। मार्केट की अंदर अगर महंगाई बढ़ रही है तो उसकी वैल्यू ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी, लेकिन अगर महंगाई नहीं हो रही तो उसकी वैल्यू फिर गिर जाएगी। So accounting standard, under the accounting standard audited financial statement of firm carries assets at historical cost. जो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड वगैरह इनके मुताबिक क्या होता है कि एसेट्स को जो है वो लिखा जाता है हिस्टोरिकल कॉस्ट के ऊपर। अब अगर हम इनकम स्टेटमेंट की बात करते हैं सो बैलेंस शीट जैसे कि आपको पीछे बताया गया है कि स्नैपशॉट का काम करती है, जबकि इनकम स्टेटमेंट जो है वो एज अ वीडियो रिकॉर्डिंग है जो जिसके अंदर पहले और बाद की पिक्चर है, कवर कर रही है पहले और बाद की पिक्चर। और अकाउंटिंग इक्वेशन जो इनकम स्टेटमेंट के अंदर अगर हम देखते हैं रेवेन्यू माइनस एक्सपेंसेस जो है वो बराबर होता है इनकम के। और फिर इनकम स्टेटमेंट एनालिसिस की हम बात करें सो तीन चीज़ें हैं जो कि जहन में रखना चाहिए जब हम एनालाइज कर रहे हैं कि इनकम स्टेटमेंट को। सो उसके अंदर पहला जो है वो गैप आ जाता है, जी डबल ए पी, जो कि ज़ाहिर बात है एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, अकाउंटिंग रूल है जो कि गवर्न करता है कैसे अकाउंटिंग स्टेटमेंट्स को प्रिपेयर किया जाए। इसके अलावा नॉन कैश आइटम्स होते हैं, सो आइटम्स जो कि अफेक्ट करते हैं अकाउंटिंग इनकम लेकिन कैश फ्लो को नहीं करते। और इसके अलावा टाइम एंड कॉस्ट आ जाता है, जो डिस्टिंक्शन है फिक्स्ड एसेट और वेरिएबल कॉस्ट का शॉर्ट रन के अंदर। सो इनकम स्टेटमेंट एनालिसिस में अगर हम गैप की बात करते हैं, जनरली एक्सेप्टेड अकाउंटिंग प्रिंसिपल की, सो रियलाइजेशन प्रिंसिपल जो है वो क्या है कि रिकग्नाइज़ किया जाए रेवेन्यू को जब इनकम प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होता है। सो रेवेन्यू जो है वो रिकग्नाइज ऐसे टाइम पे किया जाता है टाइम ऑफ सेल के ऊपर। सो सेल के टाइम पे रेवेन्यू को रिकग्नाइज़ किया जाता है, ज़रूरी नहीं है कि ऐसे टाइम पे किया जाए जब कैश हम रिसीव करें। सो, अब इनकम स्टेटमेंट एनालिसिस के अंदर हमारे पास नॉन कैश आइटम्स होते हैं। सो प्राइमरी रीज़न जो ये कि अकाउंटिंग इनकम जो है वो डिफ़र होती है कैश फ्लो से, वो इस वजह से होती है कि इनकम स्टेटमेंट के अंदर नॉन कैश जो है आइटम होते हैं।
नॉन कैश आइटम जो है वो क्या करते हैं, डिफरेंस पैदा करते हैं अकाउंटिंग इनकम और जो एक्चुअल कैश फ्लो होता है उनके दरमियान। और उसके बाद है फिर time and cost. So short run के अंदर कुछ कॉस्ट जो है वो फिक्स होती हैं, जबकि दूसरी जो है वो वेरिएबल्स जो है वो होती हैं। Now the fix rate tax, flat tax rate, sorry. अच्छा, फ्लैट टैक्स रेट के अंदर क्या होता है कि सिर्फ एक ही टैक्स रेट होता है, एक ही परसेंटेज के ऊपर जो है वो टैक्स लगाया जाता है। तमाम जितने भी इनकम लेवल हैं, जितनी भी इनकम हो, ज़्यादा हो कम हो, उन सब के ऊपर एक ही टैक्स लगता है, एक ही परसेंटेज लगती है टैक्स की। इसको हम जो है वो फ्लैट टैक्स कहते हैं। और इस तरह के टैक्स के साथ होता क्या है कि मार्जिनल टैक्स रेट हमेशा जो है वो सेम रहता है एवरेज टैक्स रेट की तरह। So depreciation as a tax shield की अगर हम बात करें, डेप्रिसिएशन क्या करती है, रिड्यूस करती है टैक्सेबल इनकम को। इसी तरह ये जो है रिड्यूस करती है टैक्स पेमेंट्स को। सो, ये जनरेट तो नहीं करती न्यू कैश, लेकिन सेव करती है कैश जो है ऑन टैक्सेस। और फाइनेंशियल कैश फ्लो की अगर हम बात करते हैं, सो फाइनेंस के अंदर जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आइटम जिनको एक्सट्रैक्ट किया जा सकता है फाइनेंशियल स्टेटमेंट से, वो एक्चुअल कैश फ्लो होता है फर्म का। और कैश फ्लो फ्रॉम एसेट्स जो है वो बराबर होता है cash flow to creditors plus cash flow to stock holders के। Now the cash flow from assets, so cash flow from asset जो होता है उसके अंदर थ्री कंपोनेंट्स शामिल हैं। एक तो ऑपरेटिंग कैश फ्लो है, कैपिटल स्पेंडिंग है और change in net working capital है। ऑपरेटिंग कैश फ्लो की अगर हम बात करते हैं तो cash flow from daily operation, so cash जो कि जनरेट होता है प्रोडक्शन से या फिर सेल होने से गुड्स या सर्विस की, और एक्सक्लूड किया जाता है फाइनेंसिंग एक्सपेंसेस, ऐसे एक्सपेंस जो कि रिलेट करते हैं फाइनेंसिंग से, जो कि इंक्लूड नहीं होते ऑपरेटिंग कैश फ्लो के अंदर। कैपिटल स्पेंडिंग की अगर हम बात करते हैं, सो कुछ पोर्शन जो होता है फर्म्स की कैश फ्लो का उसको री इन्वेस्ट किया जाता है फर्म के अंदर। सो एक पोर्शन जो होता है उसको री इन्वेस्ट करते हैं ताकि मेंटेन करें या एक्सपेंड करें उसकी प्रोडक्टिव कैपेसिटी को। उसके अलावा change in net working capital, so ये जो है अमाउंट होता है जिसको स्पेंड किया जाता है नेट वर्किंग कैपिटल के ऊपर और रिप्रेजेंट करता है नेट इंक्रीज होना करंट एसेट के अंदर करंट लाइबिलिटीज़ के मुकाबले में। So now the external users of uses of statement analysis. जो एक्सटर्नल यूजेस हैं एक्सटर्नल स्टेटमेंट एनालिसिस की, इसके अंदर जो है वो पहले हैं ट्रेड क्रेडिटर्स। ये ऐसे होते हैं जो कि इंटरेस्टेड होते हैं फर्म्स की लिक्विडिटी के अंदर। उसके अलावा बॉन्ड होल्डर्स होते हैं, इनका जो कंसर्न होता है वो होता है फर्म की जो लॉन्ग टर्म कैश फ्लो और एबिलिटी होती है कि वो पूरा कर सके उसकी डेट ऑब्लिगेशन को। और उसके बाद आते हैं फिर शेयर होल्डर्स। शेयर होल्डर्स वो होते हैं जिनका फोकस होता है फर्म्स की जो प्रॉफिटेबिलिटी है और जो लॉन्ग टर्म ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स है उसके ऊपर। और जो इंटरनल यूजेस होते हैं स्टेटमेंट एनालिसिस के, उसके अंदर हमारे पास पहले जो है वो प्लान आ जाता है। सो असेस करना करंट फाइनेंशियल पोजीशन और आइडेंटिफाई करना जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं उनको। और उसके बाद फिर कंट्रोल आ जाता है। कंट्रोल में क्या होता है कि मॉनिटर किया जाता है, परफॉर्मेंस को देखा जाता है और उसके बाद फिर अंडरस्टैंड करना। सो अंडरस्टैंड किया जाता है एक्सटर्नल पर्सपेक्टिव को, जाना जाता है कि कैसे एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स एनालाइज करते हैं फर्म की फाइनेंशियल हेल्थ को। Now the common size statements. So standardize financial statement जो है इसमें क्या है कि तमाम आइटम्स जो है उनको एक्सप्रेस किया जाता है एज अ परसेंटेज के तौर पर बेस फिगर की, और ये अलाउ करता है इजी कंपैरिजन कंपनीज का डिफरेंट साइज़ की। उसके बाद है फिर रेशियो एनालिसिस। रेशियो एनालिसिस में क्या होता है, ओवरकमिंग करना साइज डिफरेंसेस। रेशियो जो है वो हेल्प करता है ओवरकम करने में जो चैलेंज होता है कंपेयर करने का कंपनीज जो कि डिफरेंट साइज़ की होती है, ज़ाहिर बात है मुख्तलिफ साइज़ की कंपनीज होती हैं, सो रेशियो जो है मदद करता है इस कंपैरिजन को करने में। और रेशियोज नॉर्मलाइज करते हैं डेटा को और अलाउ करते हैं बेटर कंपैरिजन के लिए। उसके बाद है शॉर्ट टर्म सॉल्वेंसी और लिक्विडिटी मेजर। सो इसमें क्या है कि एबिलिटी टू पे बिल का होना, यानी कि ये रेशियो असेस करते हैं कि फर्म जो है वो इतनी एबल है कि वो मीट कर सके उसकी जो शॉर्ट टर्म की जो ऑब्लिगेशन है। और इसके अलावा focus on current assets and liability, ये फोकस करते हैं रिलेशनशिप के ऊपर करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटीज़ की। सो करंट रेशियो की अगर हम बात करें, करंट रेशियो जो है वो मेजर होता है शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी का। और शॉर्ट टर्म लिक्विडिटी क्या है कि इसमें ये देखा जाता है कि फर्म की एबिलिटी कि वो पे कर सके उसकी जो करंट लाइबिलिटीज़ होती हैं करंट एसेट्स के साथ, यानी कि कितने उसके पास करंट एसेट्स हैं कि वो पे कर सके करंट लाइबिलिटीज़ को। और जो यूनिट ऑफ मेजरमेंट है वो या तो डॉलर में होगा या फिर टाइम है वो वो या तो डॉलर है या टाइम है। सो करंट रेशियो जो है वो बराबर होता है करंट एसेट्स से जब हम डिवाइड करते हैं करंट लाइबिलिटीज़ को। सो उसके बाद है फिर क्विक और और एसिड टेस्ट रेशियो जिसको हम कहते हैं। सो इसके अंदर क्या होता है कि एक्सक्लूड किया जाता है इन्वेंट्री को। इन्वेंट्री जो है वो अक्सर क्या होता है कि लीस्ट लिक्विड करंट एसेट होता है, सो इसको एक्सक्लूड कर दिया जाता है इस रेशियो से ताकि प्रोवाइड करे ज़्यादा कंजर्वेटिव व्यू जो है लिक्विडिटी का। और इसका जो फार्मूला होता है करंट एसेट्स में से हम माइनस कर देते हैं इन्वेंट्री और फिर डिवाइड कर देते हैं हम लाइबिलिटीज़ को, करंट लाइबिलिटीज़ को। सो हमारे पास क्विक रेशियो या फिर एसिड टेस्ट रेशियो आ जाता है। और कैश रेशियोज़ की अगर हम बात करते हैं तो सिर्फ जो है वो कंसिडर किया जाता है कैश और कैश इक्विवेलेंट जो है न्यूमरेटर के अंदर, और प्रोवाइड करता है मोस्ट कन्वीनियंट कंजर्वेटिव एस्टिमेट जो है लिक्विडिटी का। सो कैश रेशियो का फार्मूला होता है cash divided by current liabilities. उसके बाद है फिर करंट इवेंट्स। अब ये लिखा हुआ है कि सपोज करें एक फर्म जो है वो बाय करती है कुछ इन्वेंट्री को, सो क्या होगा इस केस के अंदर? सो कुछ भी नहीं होगा करंट एसेट को, क्योंकि इस सिनेरियो में हो क्या रहा है कि एक एसेट तो नीचे जा रहा है जबकि दूसरा ऊपर आ रहा है, कैश जा रहा है नीचे, कैश हाथ से जा रहा है जबकि उसके बदले इन्वेंट्री आ रही है। सो टोटल करंट एसेट जो वो अनअफेक्ट रहेगा, एक करंट एसेट कम हो रहा है, एक में इजाफा हो रहा है इस वजह से। Now the total debt ratio, total debt ratio की हम बात करें, so all debtors to all creditor, एक तरीका है, एक मेजर है फर्म की जो ओवरऑल लेवरेज है उसका, और टोटल डेट रेशियो बराबर होता है total asset minus total equity divided by total assets के। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की अगर हम बात करते हैं, सो जाना जाता है टाइम इंटरेस्ट अर्न रेशियो के तौर पर भी। इससे मुराद एबिलिटी होती है फर्म की कि कवर करे उसका जो इंटरेस्ट ऑब्लिगेशन होती है। सो मेजर करता है फर्म की एबिलिटी कि पे करे उसका इंटरेस्ट एक्सपेंस, और इसको कुछ इस तरीके से मेजर किया जाता है कि इंटरेस्ट कवरेज रेशियो बराबर होता है earning before interest and taxes divided by interest के। कैश कवरेज रेशियो की अगर हम बात करते हैं, सो कैश अवेलेबल होता है इंटरेस्ट के लिए, यूज़ किया जाता है एक कैश बेस्ड मेजर, असेस किया जाए एबिलिटी के कवर किया जाए इंटरेस्ट एक्सपेंस, और डेप्रिसिएशन जो है ऐड किया जाता है क्योंकि ये जो है नॉन कैश एक्सपेंस है। और इसका फार्मूला कुछ ये है कि कैश कवरेज रेशियो बराबर होता है E B I T plus depreciation divided by interest के। उसके बाद फिर इन्वेंट्री टर्नओवर रेशियो, इसका जो फार्मूला होता है वो है cost of goods sold divided by inventory के। सो ये मेजर करता है कि कितना एफिशिएंटली फर्म जो है वो मैनेज करती है उसकी इन्वेंट्री को। और उसके बाद फिर receivable turnover, sorry turnover, so collection of sales आ जाता है इसके अंदर के मेजर किया जाता है कि कैसे क्विकली फर्म कलेक्ट करती है उसकी जो पेमेंट होती है कस्टमर से, कस्टमर से जो उसने रिसीव करना है पेमेंट्स को, वो कितना क्विकली होता है। सो रिसीवेबल टर्नओवर बराबर होता है सेल्स में से जब हम डिवाइड कर देते हैं अकाउंट रिसीवेबल को। और उसके बाद फिर days sales in receivable. So average collection period जो होता है शो करता है एवरेज नंबर ऑफ डे जो कि लेता है कलेक्ट करने के लिए पेमेंट जो है कस्टमर्स से। और जो कैलकुलेशन है इसकी जो डेज सेल्स इन रिसीवेबल की, ये बराबर होते हैं 365 डेज़ को हम डिवाइड करते हैं रिसीवेबल टर्नओवर से। और उसके बाद फिर अब वेरिएशन पेबल टर्नओवर, सो ये डिस्क्राइब करता है कि कितना लंबा जो है फर्म लेती है ताकि वो पे कर सके बिल्स उसके। सो, कितने क्विकली यानी कि बिल जो है वो पे किए जाते हैं, कितना यानी कि टाइम लेती है फर्म के वो पे कर सके उसके जो बिल्स वगैरह होते हैं उसको। फार्मूला ये कि payable turnover is equals to cost of goods sold divided by account payable. और टोटल एसेट टर्नओवर की अगर हम बात करते हैं, सो फार्मूला है total asset turnover is equals to sales divided by total assets. So asset efficiency की हम बात करें तो कितना यानी कि एफिशिएंटली फर्म जो है वो यूज़ करती है उसके एसेट्स को ताकि वो जनरेट कर सके सेल्स को। और कैपिटल इंटेंसिटी रेशियो की हम अगर बात करते हैं सो इसका जो फार्मूला है वो है total assets divided by sales के। Now the profit margin, so profit margin ratio बराबर होता है net income divided by sales के। और प्रॉफिटेबिलिटी के अंदर क्या है कि मेजर कैरेक्टर फर्म्स की जो प्रॉफिटेबिलिटी है सेल्स से रिलेटिव, सेल्स के मुकाबले में कितनी है प्रॉफिटेबिलिटी। और रिटर्न ऑन एसेट जो होता है उसका फार्मूला होता है net income divided by total assets. So now the return on equity. So return on equity का फार्मूला ये होता है कि नेट इनकम को हम डिवाइड करते हैं टोटल इक्विटी से। और अर्निंग पर शेयर जो होती है उसका फार्मूला होता है net income divided by share outstanding. तो ये थी आज की वीडियो। आपको इस बारे में कोई क्वेश्चन है, खासतौर पर इसमें कोई मिस्टेक दिखाई दे, ज़रूर हाईलाइट कीजिए। और इस पूरी सीरीज़ को देखने के लिए और मिड टर्म एग्जाम्स की प्रिपरेशन के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए। Thanks for watching this video and best of luck for your exams.